डिस्ट्रीब्यूशन जो था वो महायुति का सही में अच्छा था।
कर सकते हैं।
जिस तरह से कुछ जगहों पर अनबन अभी भी बनी हुई है, लेकिन Mahavikas Aghadi ने आखिरी समय तक जिस तरह से उनका खींचतान चल रही थी, वो मैसेज जो है वो थोड़ा सा गलत गया है। मैं Amit Shah ने एक फंडा दिया था, पूरे Maharashtra में शायद इसको लागू कर रहे हैं, ये चर्चाओं में कहीं नहीं है, ना कहीं आपको न्यूज़ में दिखेगा। आज तक हमने देखा कि नेताओं की इनकमिंग होती है, नेताओं को फोड़ा जाता है, नेताओं को तोड़ा जाता है। अभी इन्होंने बूथ लेवल पे कार्यकर्ता तोड़ने शुरू कर दिया है। कार्यकर्ता बूथ पे नहीं बचेंगे तो प्रचार के लिए जाएगा कौन? कितना भी बड़ा कद्दावर नेता रहे, उसके साथ अगर कार्यकर्ता ना हो, बूथ लेवल का कार्यकर्ता घर जाने वाला, तो वो पार्टी टूट जाती है। और यही सीन कहीं ना कहीं Maharashtra में दिखाई दे रहा है।
तो टिकट डिस्ट्रीब्यूशन की आपने बात की, मैं जानना चाहता हूँ योगेश जी कि किसका बेहतर दिख रहा है टिकट डिस्ट्रीब्यूशन जो और जो बागी हैं वो क्या कुछ परेशान कर सकते हैं?
टिकट डिस्ट्रीब्यूशन जो था वो महायुति का सही में अच्छा था। जिस तरह से कुछ जगहों पर अनबन अभी भी बनी हुई है, लेकिन Mahavikas Aghadi ने आखिरी समय तक जिस तरह से उनका खींचतान चल रही थी, वो मैसेज जो है वो थोड़ा सा गलत गया है। अब एक उदाहरण के तौर पे हम देखेंगे कि रामटेक जैसी सीट है जहाँ पर कांग्रेस का अच्छा खासा तबका है, वहाँ पर लोग मानने वाले, कांग्रेस को मानने वाले हैं। राजेंद्र मुळक करके यहाँ के जिलाध्यक्ष है, वो अच्छा खासा वहाँ पर उनका होल्ड था, लेकिन वहाँ पर टिकट दी गई उद्धव सेना के विशाल बरबटे, जिन्हें शायद ही कोई पहचानता है।
जी। अच्छा।
तो उद्धव सेना ने कहा कि नहीं, ये जगह हमें मिलनी चाहिए, वह जगह जो है वो बिल्कुल जाने वाली है। ऐसी अभी आसार है, अब मुल्क क्या करिश्मा करते हैं, क्या मैजिक करते हैं, उसके ऊपर डिपेंड करेगा। Nagpur में जो सीट है पूर्व Nagpur की, जहाँ से कृष्णा खोपड़े चौथी बार अभी इलेक्शन लड़ रहे हैं बीजेपी के, उनके खिलाफ एक स्ट्रॉन्ग candidate देना चाहिए था कांग्रेस की तरफ से, लेकिन वो सीट किसके गई, तो वो गई Sharad pawar गुट को। दुनेश्वर पेठे जो पार्षद थे, तो पार्षद को वो सीट गई, तो वो एक जो वहाँ कर जो टसल है वो वन साइडेड होने की पूरी संभावना दिख रही है। और अभी बीजेपी में क्या चल रहा है, महायुति में क्या चल रहा है, तो जिन्होंने जैसे अभी सर ने कहा कि कत्ल की रात, तो अभी जो है ना कत्ल के आखिरी दो तीन हफ्ते शुरू हो गए हैं। और उसमें Amit Shah ने एक फंडा दिया था, पूरे Maharashtra में शायद इसको लागू कर रहे हैं, ये चर्चाओं में कहीं नहीं है, ना कहीं आपको न्यूज़ में दिखेगा।
अच्छा।
आज तक हमने देखा कि नेताओं की इनकमिंग होती है, नेताओं को फोड़ा जाता है, नेताओं को तोड़ा जाता है। अभी इन्होंने बूथ लेवल पे कार्यकर्ता तोड़ने शुरू कर दिए हैं, तो जो है वो उनके रूट्स पे प्रहार कर रहे हैं और उस पर प्रहार हो गया, कार्यकर्ता बूथ पे नहीं बचेंगे तो प्रचार के लिए जाएगा कौन?
जी।
पूर्व Nagpur में कई सारे कांग्रेस के कार्यकर्ता जो थे वो बीजेपी में आ चुके हैं। दक्षिण पश्चिम में आम आदमी पार्टी के, वंचित बहुजन आघाड़ी के कार्यकर्ता यहाँ पर आ चुके हैं और ये पैटर्न पूरे Maharashtra में चलेगा। तो आप देखिए कि नेता कहीं भी रहे, कितना भी बड़ा कद्दावर नेता रहे, उसके साथ अगर कार्यकर्ता ना हो, बूथ लेवल का कार्यकर्ता घर जाने वाला, तो वो पार्टी टूट जाती है। और यही सीन कहीं ना कहीं Maharashtra में दिखाई दे रहा है और ये अब तक लाइमलाइट में नहीं आया है, क्यों नहीं आया मुझे नहीं पता, लेकिन Amit Shah ने Nagpur के ही इसी धरती पे कहा था, ये फंडा दिया था और उसके ऊपर काम शुरू हो चुका है। तो ये जो है, ये भी एक चीज़ जो है बहुत मायने रखेगी।